बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। अब हम जो डिस्कस करेंगे टॉपिक वो होगा heat capacity of gases, gases की हीट कैपेसिटी। अब क्या होती है हीट कैपेसिटी? सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए the amount of heat required to raise the temperature of a gas by 1 degree centigrade और 1 केल्विन, यानी कि ये अमाउंट ऑफ हीट है जो किसी गैस का जो है वो टेम्परेचर 1 डिग्री सेंटीग्रेड या मतलब या 1 केल्विन बढ़ा दे। यहाँ पे आपने एक चीज जहन में रखनी है कि अगर हम किसी भी मटेरियल का, किसी गैस का, किसी लिक्विड का या किसी सॉलिड का हम चाहते हैं कि उसका टेम्परेचर बढ़ जाए तो हमें सिंपली उसको क्या करना पड़ता है, हमें उसको हीट करना पड़ता है। तो हीट की वो क्वांटिटी जो 1 डिग्री सेंटीग्रेड चेंज बताती जाए कि भाई आपने मतलब फर्ज करें कि आप किसी गैस को जो है वो हीट अप कर रहे हैं, ठीक है, उस वक्त उसका जो टेम्परेचर है वो कह लें कि 15 डिग्री सेंटीग्रेड है, ठीक है, आपने गैस को हीट किया, इतना हीट करना है कि कम अज कम उसका जो टेम्परेचर है वो हो जाए 16 डिग्री सेंटीग्रेड। तो जितनी आपने हीट प्रोवाइड की है 15 डिग्री सेंटीग्रेड से 16 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर करने के लिए, उस हीट की क्वांटिटी को हम कहते हैं heat capacity of gases, क्योंकि आपने एक गैस को इतना गर्म किया है कि उसका जो टेम्परेचर है वो 1 डिग्री बढ़े, फिर आगे मतलब एक एक डिग्री तक इसी तरह आगे इंक्रीज होता जाता है टेम्परेचर। तो if the quantity of a substance is 1 mole, अगर हमारे पास जो सबस्टांस यानी कि जो भी लिक्विड गैस सॉलिड है उसकी क्वांटिटी 1 मोल हो, तो जितनी हीट आप लगा रहे हैं कि उसका 1 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर बढ़ जाए, तो उस हीट को कहेंगे हम the amount of heat required to raise the temperature is called molar heat capacity. फिर हमने उसको क्या कहना है, molar heat capacity. If the weight of gas is 1 gram, अगर आपके पास जो गैस है जिसको आप हीट कर रहे हैं ताकि उसका टेम्परेचर 1 डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ जाए, उसकी क्वांटिटी है 1 ग्राम, तो then it is called specific heat, फिर हम इसे कहेंगे स्पेसिफिक हीट। अब इसको मेजर किस में किया जाता है, इसके मेजरिंग के 2 जो हैं वो स्केल्स हैं, 2 यूनिट्स हैं। It is measured in calories per kelvin per mole, या हम इसको जाउल पर केल्विन पर मोल में जो है वो मेजर करते होते हैं। Types of heat capacity, heat capacity के अब हमने टाइप्स देखनी है। दो टाइप्स हैं, heat capacity at constant volume जिसको हम सीवी से रिप्रेजेंट करते हैं, और heat capacity at constant pressure जिसको आपने किससे रिप्रेजेंट करना है, सीपी से। अब सबसे पहले हम देखते हैं heat capacity at constant volume. अब इसके नाम से जाहिर हो रहा है कि हमने वॉल्यूम को कांस्टेंट रखना है और हमने किसी भी गैस को हीट प्रोवाइड करनी है ताकि उसका टेम्परेचर 1 डिग्री सेंटीग्रेड या 1 केल्विन बढ़ जाए।
तो heat capacity at constant volume की डेफिनेशन क्या है? It is amount of heat, ये एनर्जी की मिकदार है, विच इज रिक्वायर्ड, जो हमें जरूरी होती है, to raise the temperature, temperature को इंक्रीज करने के लिए, of one mole of a gas, एक मोल गैस के लिए, बाय वन डिग्री सेंटीग्रेड। एक डिग्री सेंटीग्रेड तक जितना हमने जो है वो टेम्परेचर एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए जितनी हमने अमाउंट ऑफ हीट हमको रिक्वायर्ड है उसको हमने कहना heat capacity. When volume is kept constant and pressure is allowed to increase, कि आपने गैस का volume constant रहने देना और pressure को इंक्रीज होने देना। कहने का मतलब ये देखें, जब आप किसी गैस को हीट अप करेंगे तो क्या होगा? जब आप किसी गैस को हीट अप करते हैं तो उसके मालिक्यूल्स तेजी से हरकत करते हैं। जब मालिक्यूल तेजी से हरकत करते हैं तो उनका pressure जो है, यानी कि जो pressure है वो इंक्रीज होना शुरू हो जाता है। तो जब pressure इंक्रीज होता है तो volume पे कोई ना कोई असर जरूर पड़ता है, लेकिन आपने क्या करना है, आपने volume को इंक्रीज नहीं होने देना। अब वो कैसे है? अब जिस सिलेंडर में गैस है, फर्ज करें कोई भी सिलेंडर आपके पास है, ये सिलेंडर आपके पास है, एक मैं इधर ड्रा करके समझाता हूं आपको। फर्ज करें ये आपके पास कोई भी सिलेंडर है जिसको आप हीट कर रहे हैं और इसके अंदर जो है ना फर्ज करें कि इतनी गैस भरी हुई है। यहां पर आप इसको हीट कर रहे हैं ताकि इसका टेम्परेचर जो है वो इंक्रीज करे, टेम्परेचर इंक्रीज कर रहा है। अब जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज कर रहा है तो गैस के मालिक्यूल्स की एनर्जी भी जो है वो ज़्यादा होती जा रही है, वो ज़्यादा तेज़ी से मूव करेंगे। तो ये जो ऊपर वाला पिस्टन है इसको ढक्कन भी कह सकते हैं, लिड भी कह सकते हैं, इस पे फोर्स लगाएंगे, लेकिन आपने इसको फिक्स कर देना है ताकि गैस जो है यहाँ से ऊपर जा ना सके। अब आपने volume फिक्स रखा हुआ है, लेकिन गैस का pressure जो है वो टेम्परेचर के बढ़ने से इंक्रीज होता जा रहा है। अब इसको जो है वो मोनोएटॉमिक गैस हम कोई ले लेते हैं, फर्ज करें कोई भी ऐसी गैस जो एक मालिक्यूल पर मुश्तमिल हो उसे हम कहते होते हैं मोनोएटॉमिक गैस। तो monoatomic gases have only translational motion, सिर्फ और सिर्फ इसमें ट्रांसलेशनल जो है वो मोशन होती है। And kinetic energy possessed by one mole of monoatomic gas is given by, जो काइनेटिक एनर्जी एक मालिक्यूल रखता होता है मोनोएटॉमिक मालिक्यूल का जो है वो एक मोल रखता होता है, उसकी इक्वेशन ये है E K is equal to three by two R T. ये आप पीछे ना मैंने जो है वो एक लेक्चर अपलोड किया हुआ kinetic energy of monoatomic ideal gas, उसको जो है वो देख लेना, आपको ये इक्वेशन पता चल जाएगी कि कैसे आई है। हम इसको कहते हैं इक्वेशन नंबर वन। अब फर्ज करें हमने टेम्परेचर इंक्रीज कर दिया, कितना, एक डिग्री सेंटीग्रेड। कैसे इंक्रीज किया, हीट देके। तो let us increase the temperature of this monoatomic ideal gas by one degree centigrade. Temperature change is from T से टी प्लस वन चला जाएगा। देखिए पहला टेम्परेचर हमारा था टी, अब हमने जब मजीद टेम्परेचर बढ़ाया तो कितना बढ़ाया हमने, एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाया, तो अब जो नया टेम्परेचर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारे पास टी प्लस वन। तो इट्स काइनेटिक एनर्जी, अब यही इसी इक्वेशन में देखें, ये वाली ई के से रिप्रेजेंट की है हमने, ई के प्राइम से रिप्रेजेंट कर ली। थ्री बाई टू आर वैसे के वैसे, सिर्फ इस टी की जगह टी प्लस वन हो गया। अब ये दूसरी एनर्जी है, ये पहली एनर्जी है। तो अब हमने क्या करना है, सब्सट्रैक्ट करना है चेंज मालूम करने के लिए कि कितना एनर्जी में जो है वो चेंज आया। तो सब्सट्रैक्टिंग इक्वेशन वन फ्रॉम टू, इस इक्वेशन को इसमें से माइनस करना है, यानी कि E K prime minus E K, three by two R T, T plus one minus. अब आप क्या करें, इसको अंदर मल्टीप्लाई करें, इस सारे फैक्टर को आपने मल्टीप्लाई करना है पहले टी के साथ। ये क्या बन गया, three by two R T plus, इसको आप वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा three by two R minus three by two R T. अब ये वाला इससे कट गया तो क्या आ गया हमारे पास, three by two into R. तो ये हमारे पास चेंज आ रहा है, जबकि ये जो चेंज आ रहा है ये हमें दे रहा है क्या, किसकी वैल्यू, सी वी की, heat capacity at constant volume. ये किसको जाहिर कर रहा है, heat capacity at constant volume. तो अब हमें एक और पता है चीज, आर क्या है, R is general gas constant, ठीक है। तो जब आपने देखना है, आपने आर की वैल्यू जो होती है हमारे पास वो होती है R is equal to eight point three one nine three joule per kelvin और पर मोल। इस इक्वेशन में अगर आप आर की वैल्यू लगा देते तो C V will be three by two into R की जगह ये वाला लगाएं eight point three one nine three, unit भी साथ इसके जूल पर केल्विन और पर मोल। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो C V will be twelve point four eight joule per kelvin per mole. ये आपके पास जो है वो गैस है कि अगर हमारे पास एक मोल मोनो एटॉमिक गैस है तो उसकी जो heat capacity at constant volume होगी, उसकी जो, जो वैल्यू होगी वो ये होगी। इसका मतलब ये है कि कोई भी अगर आपके पास एक मोल गैस है, कौन सी मोनो एटॉमिक गैस, जैसे कि फर्ज करें जैसे कि ये हीलियम होती है, नियॉन हो गई, आर्गन हो गई, ठीक है, इसी तरीके से जो है वो जिनॉन हो गई, या आप किसी भी मेटल के वेपर्स जैसा कि आप एच जी के वेपर ले लें, ये भी मोनोटॉमिक होते हैं, या पोटाशियम के ले लें, ये सारे के सारे मोनो, मोनोटॉमिक मॉलिक्यूल हैं। अगर आप इनका टेम्परेचर एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाना चाहते हैं तो आपको इतनी एनर्जी इनको जो है वो प्रोवाइड करना पड़ेगी, ठीक है। तो ये हो गया जो हमारा टॉपिक है, ये हो गया हमारे पास कौन सा, heat capacity at constant volume. अब बारी है दूसरी heat capacity at constant pressure वाले की। सो, अब हम उसको देखते हैं जरा क्या है ये heat capacity at constant pressure. It is amount of heat Heat required to raise the temperature of 1 mole of a gas by 1 degree centigrade, keeping the pressure constant and volume is allowed to increase. यानी कि ये अमाउंट ऑफ हीट है जो किसी भी चीज का, किसी भी गैस का जो एक मोल होती है उसका टेम्परेचर एक डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ाती है, और इस बार हमने प्रेशर को कांस्टेंट रखना है लेकिन volume को इंक्रीज होने देना है, ठीक है। मतलब पिस्टन का जो ढक्कन है पीछे डायग्राम मैंने देखा वो मूवेबल होगा। It is denoted by CP. अब हम when we measure the CP value of a gas then some energy is expended in expansion of a gas and the pressure volume work is done. कि जब आप किसी भी क्वांटिटी को हीट अप करते हैं तो उस वक्त जो है वो क्या होता है, pressure volume work increase होता है। मतलब कि जब आप किसी चीज को हीट करते हैं, चार्ल्स लॉ में हम पढ़ चुके हैं कि temperature is directly proportional to volume, कि जितना ज़्यादा किसी गैस का आप टेम्परेचर इंक्रीज करोगे उतना ज़्यादा उसका volume होगा। तो heat capacity में हम कर क्या रहे हैं, heat capacity में भी हम यही कर रहे हैं काम कि हम एनर्जी दे रहे हैं। जब हम एनर्जी देते हैं, जब हम हीट देते हैं तो गैस का टेम्परेचर जो है वो इंक्रीज हो जाता है। अगर गैस का टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है तो इसका मतलब है डेफिनेटली वहां पर volume में इंक्रीज होगा। तो जब volume में इंक्रीज होता है तो वहां पर आपके पास जो है वो pressure volume work होता है। तो let us calculate the additional pressure volume work. के जब आपने हीट किया, आपने तो टेम्परेचर बढ़ाना था, लेकिन जैसे ही आपने हीट किया उसी वक्त volume भी इंक्रीज हुआ, तो जिसकी वजह से pressure volume work हुआ है। तो उस pressure volume work को हम कैलकुलेट करना चाहते हैं। तो the general gas equation for 1 mole of an ideal gas के लिए जो है वो आइडियल गैस के लिए जनरल गैस इक्वेशन हमारे पास जो है एक मोल के लिए वैसे तो होती है, ये क्या इक्वेशन होती है, P V is equal to N R T, लेकिन एन हमारे पास 1 हो तो क्या बनेगी equation, P V is equal to R T, this is our equation 1। तो suppose that by increasing temperature, जब आपने टेम्परेचर बढ़ाया, कैसे, अमाउंट ऑफ हीट देकर, बाय 1 केल्विन या 1 degree centigrade from T to T plus 1 the volume changes from V to V plus 1। मतलब अब इसी इक्वेशन में चेंज क्या आ जाएगा कि पहले आपने इधर देखना है P, पहले volume था V, अब क्या हो गया V plus delta V, sorry ये हो जाएगा डेल्टा V, change आ गया ना volume में, तो V plus delta V, ये क्या है, ये हीट करने पे जितना चेंज आया है, ठीक है, is equal to R वैसे का वैसे, और T की जगह आपने क्या पुट करना है T plus 1, क्योंकि आपने टेम्परेचर 1 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाया। अब टेम्परेचर 1 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाया तो volume में चेंज आया, अब volume में 1 सेंटीमीटर चेंज नहीं आया, volume में तो वो गैस पे डिपेंड करेगा कितना आया चेंज, तो यहाँ पे इसलिए हमने डेल्टा we रखा। तो अब आपने इसको अंदर मल्टीप्लाई करना है, करें इसको इससे दिया मल्टीप्लाई, क्या आ गया ये पी वी प्लस, इसको अब इससे दें P delta V is equal to, दे इसको ये हो गया आर टी प्लस आर।
फ्रॉम इक्वेशन, ये हम इसको इक्वेशन टू कहते हैं, फ्रॉम इक्वेशन वन, जो हमारी इक्वेशन वन है क्या कहती है, PV is equal to R T होता है। तो इस पीवी की जगह पे ये आर टी लगाएं तो क्या बनी अब equation, R T plus P delta V is equal to R T plus R. अब देखिए इधर भी ये आ रहा है, ये उधर जाके माइनस हो जाएगा। क्या इक्वेशन बनी finalise, P delta V is equal to R T plus R minus R T. तो ये वाला आर टी इस आर टी से कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास जो रिजल्टिंग इक्वेशन बनेगी that will be P delta V is equal to R. ये हमारे पास इक्वेशन बनी। तो अब ये जो आर है ये कंट्रीब्यूशन हुआ है किसकी वजह से, सिर्फ और सिर्फ volume के इंक्रीज होने की वजह से। हीट तो हम दोनों प्रोसेस में देख रहे हैं, जब हमने एट constant volume पे भी हीट किया तब भी जो मोल, जो heat capacity थी वो वन डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर को इंक्रीज कर रही थी, जब हमने pressure पे constant रखा तब भी। तो इसका मतलब ये है कि जो चेंज इन volume वाली है उसमें कितना आएगा, सिर्फ और सिर्फ आर चेंज आ रहा है। तो अब जो हमारे पास सीपी होगा, CP will be equal to CV plus R. ये भी heat capacity है, ये भी heat capacity, सिर्फ फर्क इतना है कि सी जो सीपी है इसमें एक कंट्रीब्यूशन are का हमें करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम जानते हैं सीवी किसके इक्वल था, that was अभी हमने ड्राइव किया है three by two into R plus R. इन दोनों का जो है वो हम लेंगे एलसीएम, इसका ओवर वन है मतलब इसको आप वन ओवर वन लिख सकते हैं। एलसीएम इनका आएगा टू, ये टू इस टू से कैंसिल, थ्री आर आ गया। ये होता कैसे है, जो ये नीचे वैल्यू होती है ना इसको हम इधर रखते होते हैं अंदर, और ये वाली जो नीचे होती है इस पे डिवाइड करते हैं, टू वन जार टू आ गया, ये जीरो। ये जो आंसर आता है इसको फिर ऊपर वाले डिजिट से मल्टीप्लाई करते हैं, तो वन को जब हमने थ्री से मल्टीप्लाई किया थ्री, और ये आर वैसे के वैसे। अब ये इसी तरीके से देखें तो ये हो गया टू, ठीक है, वन टू जार टू, क्या जवाब आया टू, टू को इस आर से मल्टीप्लाई कर देना, that will be equal to two R. तो आपके पास जो आंसर आएगा that is three plus two, ये हो गया five over two into R. This is heat capacity at constant pressure. तो हम आर की वैल्यू जानते हैं कितनी होती है, अभी पीछे हमने पढ़ी भी है, R is equal to eight point three one nine three joule per kelvin per mole. तो जब आप इसमें ये पुट करेंगे तो C P will be five over two, R की जगह ये पुट करें eight point three one nine three unit के साथ जूल पर केल्विन पर मोल, ये आ गई, ठीक है। अब जब आप फाइनल इक्वेशन जो है वो जब आप इसको सॉल्व कर लेंगे तो इसका जो आंसर आएगा कैलकुलेटर पे that will be equal to twenty point eight something इतना आएगा राउंड अप करके, ठीक है। तो आ गया जूल पर केल्विन पर मोल। तो ये जो हमारे पास जो मोनोएटॉमिक आइडियल गैस है, इसका मतलब ये है कि जब आप उसको constant pressure पे या constant volume पे जो है वो हीट प्रोवाइड कर रहे हैं ताकि उसका टेम्परेचर जो है वो इंक्रीज हो सके, तो हमें इतनी एनर्जी इस वक्त देनी पड़ेगी। That is molar heat heat capacity at constant है pressure. ये constant pressure पे जब आप किसी मटेरियल को हीट करेंगे तब आपको इतनी एनर्जी देना पड़ेगी, ठीक है। तो ये दोनों आ गई हमारे पास। अब हमने इनमें से कुछ जो है वो रिलेशनशिप निकालने हैं। तो हमारे पास दो किस्म के रिलेशनशिप होते हैं, इनकी एक सब्सट्रैक्शन का रिलेशनशिप आएगा और एक इनकी डिवीजन का आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास जो है वो important important calculation for CP and CV। पहला जो है वो हमारे पास रिलेशन क्या है इनका, that is CP minus CV, एक ये रिलेशन है। अब सीपी कितना निकला है, ये हमारे पास निकला है फाइव ओवर टू आर, और माइनस सीवी कितना निकला है हमारे पास, that is three by two R. तो करें इनका एलसीएम आ गया टू ही आएगा, ये आ गया five R minus three R. तो क्या जवाब आया हमारे पास, टू आर ओवर टू, ये टू इस टू से कट गया, the answer is only R. तो पहला जो है वो हमारा इन दोनों का जो है वो चेंज जो है वो इन दोनों के लिए जो वो क्या निकला, वो आर निकला। अब है दूसरा कैलकुलेशन। दूसरे कैलकुलेशन में आपने जो है वो इनकी रेशो निकालनी है, उस रेशो को हमने रिप्रेजेंट करना है गामा से। तो that is equal to C P over C V, ठीक है। अब सी पी क्या था हमारे पास, five over two into R divided by three by two into R. अब ये टू इस टू से कट जाएगा तो गामा हमारे पास जो बनेगा that is equal to C P over C V. तो ये हो गया फाइव ओवर थ्री इंटू ये आर आर से कट गया, ठीक है, बस ये इसके इक्वल आ गया। तो अगर आप इसको हल करते हैं that is one point six zero six, तो इनकी डिवीजन की रेशो हमारे पास ये आ गई, ठीक है। अब हमने इस गैस, इसी जो कैपेसिटीज है हमारे पास ये निकली हैं, ये तो हमने अभी निकाली है मोनोएटॉमिक गैस के लिए। अब हम निकालते हैं पॉलीएटॉमिक गैस के लिए कि फर्ज करें हमारे पास जो गैस है वो पॉलीएटॉमिक है, एक से ज्यादा वाले एटमों पर मुश्तमिल है। पीछे हमने निकाली है मोनोएटॉमिक Gases के लिए। तो अगर हमारे पास आ जाए पॉलीएटॉमिक Gases तो फिर क्या करेंगे, देखिए सी वी हमारे पास क्या है, that is three by two R, और सी पी हमारे पास क्या है, that is five by two over R. आपने पॉलीएटॉमिक गैस के लिए जितनी वो गैस है उसमें फैक्टर एक्स जो है वो इंक्रीज कर देना। अब एक्स क्या है, एक्स जो हो सकता है, ये जो एक्स है that can be rotational energy, या हमारे पास ये हो सकती है प्लस वाइब्रेशनल एनर्जी, क्योंकि मोनोटॉमिक में ओनली, ओनली ट्रांसलेशनल होती है, जबकि पॉलीएटॉमिक Gases में तीनों होती हैं, ट्रांसलेशनल मोशन भी होती है, रोटेशनल यानी कि ट्रांसलेटरी एनर्जी भी होती है, रोटेशनल एनर्जी भी होती है और वाइब्रेशनल एनर्जी भी होती है। तो अब हमने इनके लिए जो है वो रेशो निकालें, अगर हम यानी कि कौन सी पहले हम निकालते हैं इनका जो कैलकुलेशन है C P minus C V that will be equal to C P कितना है जी, five by two R plus X minus three by two R plus X. तो अब आप इसको सॉल्व करते हैं हम, ठीक है, करें सॉल्व, ये हो गया five over two R plus X minus three over two R, ये भी माइनस ये प्लस, क्या जवाब आया माइनस, तो माइनस एक्स इस प्लस वाले एक्स से कैंसिल हो गया, ये हो गया five by two R minus three by two R. इनका आप एलसीएम लें, पीछे भी हमने कैलकुलेशन की भी है, टू आएगा, that will be five R minus three R which is equal to two R over two, ये कट जाएगा तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो ओनली आर आएगा। इसी तरीके से अब हम इनका जो है वो रिलेशन दूसरा निकालते हैं, इनकी जो है वो गामा रे, जो है वो रेशो निकालते हैं, C P over C V which is equal to C P किसके इक्वल है, ये इसके इक्वल है, five over two R plus X divided by three over two R plus X. अब आप इसकी जित कैलकुलेशन करें तो हमारे पास देखें, पहले इनका एलसीएम लेना है, एलसीएम लेने के बाद जो है वो कटिंग होगी, जो भी आंसर आएगा ना वो हमेशा ही जो है वो लेस देन होगा one point six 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 से, जो पीछे हमने निकाला है ये वाला, ठीक है, इससे थोड़ा ही होगा, ठीक है, ये इससे कम ही होगा, ये तो बिल्कुल एग्जैक्ट इसके इक्वल है ना, तो इसके लिए इससे जो है वो हमेशा के लिए कम होगा। तो पॉली एटॉमिक Gases के लिए जो है वो सीपी और सीवी, अ, की जो वैल्यूज़ हैं और कैलकुलेशन है वो इस तरीके से होंगी। जज़ाकल्लाह जी। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel.